Hey all right and welcome to all in today's The Hindu News Discussion Now, आज है 19 अप्रेल तो आज के News Discussion को जान लेते हैं हमारा trigger point यही रहता है कि previous year mains का जो paper है analyze करके prelims का paper analyze करके आपके लिए जो भी important हर एक page से notes हैं उसको extract करके आपको notes के form में देना आज क्या है जानने को आज बहुत कुछ जानने को है intellectual property right के basis पर एक article publish हुआ है उसमें एक board को suspend कर दिया गया है पूरी तरह हटा दिया गया है ठीक है वो board क्या है वो क्या काम करता था और उसको हटाया क्यों गया है model code of conduct election commission of India के पास कितनी powers होती है इस पर भी एक article छपा हुआ है long period average जो है monsoon से related है लिंगराज temple है बहुत कुछ है और एक disease है वो भी हम जानने वाले है detail में तो discuss करेंगे आज का news paper में पूरा detail में prelims और mains के basis पर है but without moving further आपको telegram application download कर लेनी है such box में type करना है at the rate PR publication तो आप इस free group से join हो जाएंगे now आसे हम daily एक UPSC mains का question जो है start करने वाले हैं फिर से बीच में हमने pause क्या हुआ था Saturday और Sunday को तो वैसे भी नहीं होता कुछ Friday का skip हुआ ठीक है तो आज है Monday आज से daily के basis पर आपको जब तक ये paper upload आपको मिल चुका होगा इसी channel पर एक UPSC mains का question भी दिखा होगा आप उसको attempt करें और उसका साम को analysis भी होगा ठीक है उसके साथ PR publication की अगर आप paid plans लेना चाहते हैं जहाँ पर सभी बच्चे answer writing करते हैं सभी की आप answer writing देख सकते हो तो daily answer writing group में देख सकते हो daily दे हिंदू के notes आपको मिलते हैं 6012th NCRT notes phone guidance आपको मिल जाता है for 99 रूपीज में अगर आप ये तीनों plan एक साथ लेते हैं तो आप avail कर पाएंगे 999 रूपीज में लेना बहुत simple है दिये गए नमर पर Google पर phone पे कर सकते हैं जो भी payment करेंगे उसके screenshot से नमर पर आपको WhatsApp करनी है और हम आपको अपने telegram private group से add कर लेंगे अगर आप डाटा चाहते हैं अपने basis पर भी देखना तो आप इसको covid19india.org से आप देख सकते हैं ये एक independent aggregator है daily covid figures अगर आप जानना चाहते हैं और उसके basis पर अपरेल में जो session था जही means का वो भी पोस्ट पॉन हो चुका है class 10th की अगर मैं उत्राखंड के बारे में बात करूँ class 10th की जो exam है वो cancel हो चुके हैं और 12th के exam पोस्ट पॉन होए हैं ऐसा cbac में भी देखने को मिल रहा है now next जो news आती है हमारे भुदपूर्व जो प्रदानमंत्री जी थे है मनमोहन सिंग उन्होंने प्राइमिनिस्टर नरेंद मोधी को एक लेटर लिखा और उसमें suggestion कुछ दिये उन्होंने कि आप क्या कर सकते हैं किस तरह से जो second wave है covid-19 को उसको कम कर सकते हैं उन्होंने ये बोला giving more flexibility to state government कि जो vaccine producer है उनको और जदा state government को allow करने दें कि कि इसको license देना है कि इसको नहीं vaccine supply जो है उसको ज़्यादा बढ़ाना चाहिए तो इस तरह से कुछ suggestion दिये Mr. Manmohan Singh ने Now next जो news आती है High court के basis पाती है यहाँ पर High court ने बोला है अभी AIMS से से All India Institute of Medical Sciences से ये बोला और आम आदमी party government को ये बोला कि आप क्या करो जिसको भी एक disease है disease का नाम क्या है इसको किस तरह से pronounce करेंगे Iskitsophrania क्या बोलेंगे Iskitsophrania क्या बोलेंगे Iskitsophrania ठीक है इसको pronounce ऐसे करते है Now अब है मुद्दा क्या भाई और हमारे prelims के लिए ये किस तरह से काम आएगा तो हाई कोट ने अभी आम आदमी party को बोला और aims को बोला कि आप जिस जिस patient को Iskitsophrania है आप उसको लिष्ट दे दो हमें अब ऐसा क्यूँ ठीक है ऐसा इसलिए कि एक महला आती है petition डालती है उसका 32 साल का जो बेटा है वो क्या करता है उसको mental condition उसकी खराब है aggressive behavior वो देखने को मिलता है तो महला ने petition में ये डेला कि हमारे 32 साल का जो लड़का है उसको स्किट्सोफरेनिया है और वो उसका aggressive nature हमारे life के लिए जो है हाम कर सकता है हमारी life को impact कर सकता है हमको मार भी सकता है तो इस वे से इस पर high court ने बोला कि आप list निकालो ताकि हम इनको अच्छा सा treatment दे पाए और ये date दी है कि आप प्रेल 17 तक आपको list of जिसको स्किट्सोफरेनिया है उसकी detail मुझे देनी चाहिए I think मैं आपको पूरा current समझा चुका हूँ अब मैं थोड़ा स्किट्सोफरेनिया के बारे में समझा देता हूँ जो prelims मैं एक marks में पूछा जा सकता है स्किट्सोफरेनिया ठीक है General Studies Paper 2 Health Achievement of Indians in Science and Technology ये पूछा जा सकता है और NPR T1 that encodes an enzyme involving the vitamin B3 metabolism is a large genomic data set of schizophrenia patient the study has predominantly been done in the population with European ancestry अभी ये जो study होई है 2019 से अभी भी चल रही है भारती ancestry में भी चलने वाली है बड़ मैं यहाँ पर ये चाहूँगा कि आप इसमें जाने की इस बीमारी में होता क्यों है क्या है आपसे यही पूछा जाएगा current में जब तक कोई चीश complete ना हो अभी सिर्फ study चल रही है ठीक है अभी इससे कुछ मतलब नहीं है आपका तो आपसे यह पूछा जाएगा with reference to or with respect to schizophrenia recently seen in news choose the correct option below राइट चार option आपको दे दिये जाएंगे क्या आपसे बोलेंगे mental disorder है आपसे बोलेंगे schizophrenia एक हाल में ही नहीं bet की species देखने को मिलिए वो है butterfly की species है और उसमें मान गे चलो अगर आपने schizophrenia के बारे में सुना भी नहीं है तो आप random guess कर ही नहीं पाएंगे कि एक mental disorder है now schizophrenia एक mental disorder है severe mental disorder है disruption in thinking language आप जो बोलना चाहते हैं वो गलत हो है perception गलत हो जाता है sense of self जैसा मैंने बोला कि आपका जो behavior होता है थोड़ा सा aggressive हो जाता है इस बीमारी में effect more than 21 million पूरे विस्व में इससे effect है cause क्या है researcher believe that genetic as well as environmental factor बहुत सरे viruses के वज़े से हो सकता और genetic भी होता अपने माता पिता से भी ये मिलता है also life stressor may play role in the disorder on certain course suppose मान के चलो life stressors क्या हो सकने अभी की youth के उसमें तो यह यह UPSC crack करना है इतना time लगा रहा है notes बनाने में इतना जा रहा है time जा रहा है ये भी एक life stressor ही है on set it is typically beginning in the late adolescence और early adulthood में आपको देखने को मिलता है impact क्या है hallucination delusion, reduced speaking hallucination हो जाता है हो कुछ और रहा होता है दुपता कुछ और है ठीक है और schizophrenia एक treatable disorder है ये prelims के लिए याद रखना इसका उपचार हो सकता है therapy and support can help people learn social skills, cope with stress identify early warning signs तो ये एक treatable disorder है ये चीज़ याद रखना prelims के लिए यही पूछा जाता है mainly now यहाँ पर next जो news आती है वो लिंगराज टेंपल से आती है भूमनेश्वर में वहाँ के जो सेवायात हैं जो priest हैं जिने पुजारी जी कहते हैं उनको tested positive for the novel coronavirus और ये पुजारी जी है लिंगराज टेंपल के लिंगराज टेंपल 11th century में बनाया गया था और हाल में ही ये बहुत ज़्यादा news में रहा है यूपी एसी prelims में ये पूछा जाए इसके लिए कोई ऐसा नहीं है कि यार ये ना आ सकता है या नहीं आ सकता है राइट ये पूछा ही जाएगा ठीक है जनरली बहुत ज़्यादा news में ये रहा है तो सॉरी फॉर दा पॉस बीच में कॉल आ गया था तो मैं बात कर रहा था लिंगराज टेंपल की यहां पर सबसे बड़ी महत्ता यहीं रहती है कि self originated lingam है यहां पर ठीक है कोई बनाया नहीं गया लिंगराज टेंपल is believed to be the oldest or largest temple है भुमनेश्वर का और दे टर्म है लिंगराज सच्छ दे किंग आफ लिंग्स 11th century में इसको किंग जजाती ने बनाया था जो की शोम वंस से बिलॉंग करते थे उसके बाद आर्किटेक्चर के बारे में बात करेंगे कलिंग स्टाइल का आर्किटेक्चर है यह प्रिलिम्स में पूछा जाएगा इतना ज़्यादा डेटेल में आपसे नहीं पूछेंगे कि टेंपल चार पार्ट में डिवाइड है आपसे यह पूछा जाएगा कि कलिंग स्टाइल आर्किटेक्चर यहां पर देखने को मिलता है और दूसरा यहां पर यह भी है कि एक टर्म होता हरी हरी का मतलब है लौर्ड विश्नु हरा का मतलब है लौर्ड शिवा यह भी थोड़ा सा ध्यान रख ले ना क्योंकि यहां पर क्या होता पूजा की जाती है लिंग राज टेम्पल में है हरी हरा अगर आपसे पूछ लिया तो हरी का मतलब है Lord Vishnu से मतलब है हरा का मतलब Lord Shiva से मतलब है ना उसके बाद नेक्स्ट एडिटोरियल डिसकस कर लेते हैं एडिटोरियल बहुत सिंपल है IMD Indian Metrological Department अभी इन्होंने बताया है नॉर्मल मॉन्शून होने वाला है LPA जो है 96-104% 188 cm जून से सेप्टमबर तक Long period average जो है मॉन्सून का 1961 से 2010 तक निकाला जाता है पूरे 50 साल का यह होता है एक और यहां पर टर्मा है आज के अडिटोरियल में कि मॉन्सून कोर जोन क्या होता है तो IMD इसका भी बारिश नहीं होती है और ऐसी जगे भी बताती है जहां पर जो खेती होती है सिर्फ बारिश के वज़े से ही हो पाती है ऐसे भी एरिया बताती है मॉन्सून कोर जोन वाले बट IMD के एक मैं नेगेटिव बात बताता हूं आपको सबने पॉजेटिव बताई IMD क्या होता है कि IMD अभी हमा पास यार इतने ज़्यादा एडवांस टेक्नोलिजी नहीं है जैसे मैं कहूंगा अगर USA की अगर मेटरोलोजिकल अगर वहां का डिपार्टमेंट होता है यूरोप का मेटरोलोजिकल डिपार्टमेंट रश्या का है तो वह accurate information बताता है कि कब सुनामी आएगी कितनी आएगी ठीक है कितना वह impact कर सकती है बट IMD यहाँ पर accurate information नहीं दे पार ही है accurate information ऐसा होता है हमारा 2019-2020 में देखो एक example है कि IMD ने forecast किया normal rain ठीक है IMD ने बोलता कि normal rain होंगी बट ended up 110% LPA देखने को मिला इसे L9 भी आ सकता है Indian Ocean Dipole भी देखने को मिल सकता है तो कहने का मतलब है अगर आप से कोई suggestion मांगे कि IMD में क्या तो technological advancement होनी चाहिए expertise की बारे में बात होनी चाहिए training देनी चाहिए जो नए जो लोग आएंगे employee आएंगे ठीक है तो दो वांसोन forecast वर primarily evolved to assist with agriculture it is only now getting more urban focused because of natural disaster and a company even normal motion तो हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि ये खेती से जुड़े हुए चीज़ों को ज़दा focus करे rather than अभी तो urban focused है क्योंकि natural disaster आपको देखने को मिलते है urban flood flood ये आते रह रहे है इससे पहले भी जो यार केरला में बाड आई थी उसमें भी accurate information नहीं दे पाया था IMD तो IMD में अभी थोड़ा सा और ज़दा technical advancement की जरूरी है तो इस पूरे article से मैंने बता दिया IMD की खराबी क्या IMD क्या बताती है और इस article से ही मैं ये भी पढ़ाऊंगा कि आपको LPA क्या होता है LPA यानि कि long period average main paper one में geographical feature है उनके location के बारे में LPA calculate किया जाता है पचास साल का 1901 से लेके 2010 तक 89 cm होता है ये country है ये whole ठीक है आपको 88 भी होता है मैं कहूंगा इसका reason बताता हूँ जून से सेप्टमबर में calculate किया जाता है अब rainfall distribution की categories है जैसे normal monsoon होने वाली है तो LPA का 96 to 104% below normal मतलब पिछले वर्स से जो normal rain होती है मतलब 89 cm है उससे कम होगी तो 90 to 96% 89 cm है तो ये normal है तो इसका LPA आएगा कितना 96 से 100% जादा वारिस आएगी तो 110 परतिसत तक 2019-2020 में देखा deficit बहुत ही कम वारिस है तो 90 परतिसत होगा LPA का बहुत जादा है तो 110 से जादा होगा ठीक है ये चीज़ आद रखना और अलग-अलग reason में अलग-अलग normal rain आ सकती 83 cm नौट इस्ट में पचपन है सेंटल इनिया में एक सथ है साथ पेनिसुलर में पचपन है जब इनका average निकालते हैं तो यह आता है 88.75 ठीक है इसलिए इसको कभी-कभी 89 consider किया जाता है कभी-कभी 88 consider किया जाता है राइट नौट नेक्स्ट जो आर्टिकल आता है न्यूज आती है क्यूबा आप्टर थे केस्ट्रोस एक retirement roll केस्ट्रोस की first जो secretary थे क्यूबा की communist party के वो जो है retire हो गए तो उनसे ही related यहां पर चीज़े हैं कि उन्होंने क्या किया social चीज़ों में बहुत important अपना contribution दिया तो वहीं पर यही चीज़े हैं कि किस तरह से तो आपको जानना है क्यूबा कहां पर है geographical location आपको पता होनी चाहिए आपको बताना है क्यूबा के adjacent में कोई समुद्र है या नहीं है comment box में आपको answer करना है now next tutorial आता है article 324 के बारे में इस पूरे article में धीरे धीरे story frame की जाती है कि article 324 के अंदर election commissioner of India क्या कर सकता है election commissioner of India वही है बहुत सारी power होती है free and fear election करवाने की बट कौन-कौन सी power नहीं है वो भी जान लेते हैं सबसे बड़ी power है model code of conduct अब जो ये पूरा पैरा लिखा गया है model code of conduct है ये पूरा इसी पैरा में लिखा गया है इसको मैं अभी notes के form में समझाऊंगा क्योंकि इस बार model of code of conduct बहुत सारे लोगों ने breach किया था ममताब energy को 24 गंटे की campaign रोकनी पड़ी थी ठीक है क्या election commission of India के पास ये power होती है कि वो officials का transfer कर सकता है तो नहीं होती है जो officials का transfer करना exclusive jurisdiction सरकार के अंदर आता है राजसरकार के ठीक है तो 324 के अंदर ये नहीं आता ये भी आपको याद रखना है code में election commission of India क्या कर सकती है ये नहीं लिखा गया है सिर्फ guidelines यहाँ पर देखने को मिलती है election commission of India is bound to act in accordance with the law in force so transfer और जो officials है वो article 309 में लिखा है ना कि article 324 में तो इतनी भी ज़्यादा power नहीं होती है जितना सोचा जाता है ठीक है अभी किसी भी constitutional body के पास ये power नहीं है कि absolute power किसी के पास नहीं नहीं citizen के पास नहीं election commission of India के पास ठीक है बट यहाँ पर पूरी article में पूरी उसमें election commission of India के बारे में ही बताया है जो कि आपको लक्षिमी कांथ constitutional body article 324 के अंदर पढ़ना है मैं आपको यहाँ पर समझाऊँगा model code of conduct जो कि यहाँ पर पूरी article का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है model code of conduct क्या है अगर मैं बात करूँ model code of conduct की तो election commission of India के यह सबसे महत्वपूर्ण अंग है weapon है जनलिश्टेडिस पेपर टू पारलिमेंट ट्रांसपेरंसी accountability में यह पूछा जा सकता है model code of conduct होता क्या है बहुत सिंपल है set of guidelines है जो कि political parties या उससे पहले जो candidate लडने आ रहे हैं उनको एक तरह से regulate करने का यह एक जरिया है हाला कि election commission of India के लिए article 324 है जिसमें वो supervise करेंगे free और fair election करवाएंगे parliament और state life lecture के evolution कहां से शुरुआ केररा का एक assembly का चुना हुआ 1960 में तो वहाँ पर कुछ model code of conduct कुछ guideline से लिखी गई थी कि आपको यह करना है आपको यह नहीं करना है फिर 1962 के जो जनरल लोग सभा के election होते हैं वहाँ पर भी यह देखने को मिला फिर 1991 में जब corruption बहुत बढ़ने लगा था मिटिंग पार्टीज मस्ट इंफर्म दर और communal नहीं होना चाहिए hate नहीं फैलाना चाहिए आपको ममताब एनरजी ने क्या कहा था कि आप vote ही मत दो जो lower caste वाले थे उनसे बोला था vote ही मत दो क्योंकि आप vote दोगे तो आपके vote divide होंगे तो एक तरह से ममताब एनरजी को general conduct के basis पर ban किया गया था meeting कहा पर meeting करनी है local police थाना को पहले ही बताना पड़ेगा progression अगर दो और उससे ज़्यादा candidate same route लेते हैं तो उनको time क्योंकि clash होने के बहुत simple है एक bgb काया एक congress है बोलेगा कि हाँ मुझे भी इस दिन rally करनी है अगला बोलेगा मुझे भी इस दिन rally करनी है तो दोनों को route अपने बदलने पड़ेंगे polling day उनके ही लोग होने चाहिए election commission of India के तो ये सब चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती है अब मैं आप से बताऊंगा क्या model code of conduct का एक legal enforcement है नहीं इसकी कोई statutory backing नहीं है नहीं इसकी कोई legal binding है ये सिर्फ एक set of guidelines है जिसको strictly implement किया गया है इसके पीछे कोई कानून नहीं है ठीक है बट इससे पहले बहुत सारी जो committee है जैसे 2013 में standing committee recommendation देती है कि इसकी legally binding होनी चाहिए अब एक reason आता है कि यार election commission of India कहता है कि legally binding इसको हम बनाएंगे ही नहीं कियो क्योंकि अगर सबोचलो कोई चुनाव हुए मान के चलो किसी ने model code of conduct को breach कर दिया और legally binding है कानूनी तोर पर उसको सजा सुनाई दी जाएगी पर इंडिया का court system आप सबको पता है 45-60 दिन, 2 मेहने, 3 मेहने 15 साल, 20 साल, विश्णुती वारी का तो 20 साल में केस सॉल हुआ था तो election तो 2 मिनट में हो जाते हैं पर केसे चलते रहेंगे 20 साल तक तो ये इसलिए legally binding नहीं बनाय जा रहा है तो सबसे पहले important prelims के ले model code of conduct legally binding नहीं है ये सिर्फ set of guidelines से बनाई गई set of convention है जो सिर्फ follow किया जाता है next जो editorial आता है वो है West Bengal से election से related कोई जानने के यहाँ पर जरुवत नहीं है क्या क्या चीज़ें बोली गई पहले क्या बोला गया था election में यहाँ पर सबसे बड़ी बात आती है intellectual property appellate board इसको खतम कर दिया गया है इंडिया का specialist tribunal है जो की intellectual property right को बताता था तो इससे पहले भी अगर मैं बारे में बात करूँ तो भारत सरकार patent के बारे में उत्मा ज़्यादा सोचती नहीं है जैसे suppose मान के चलो PR publication है उसका हमने एक logo बनाया है तो वो एक patent रहेगा उसका कोई use नहीं कर सकता दूसरा ठीक है बट यही जो rule है वो मेरे एज़े मेरा individual का right यहाँ पर violate बहुत ज़्यादा हो सकता है क्योंकि यहाँ पर patent act 1970 में लाए गया था उसके बाद कोई कानून में बदलाव नहीं किया गया सिर्फ ordinance लाए गये थे मतलब एक proper होता न जब पर discussion होता है लोग सबाब है फिर राजी सबाब है ऐसा इस patent act के लिए नहीं किया गया सिर्फ यहाँ पर ordinance लाए गये थे और 4 April को यानि कि आज है आपका 19 April आज से पंदर दिन पहले प्रिसिडेंट ने एक साइन किया था ट्रीबिनल रिफॉर्म रेशनलाइजेशन और कंडिशन ऑप सर्विस ऑप ओर्डिनेंट दोजारेकिस और उसमें बोला IP, Intellectual Property Appellate Board को सट डाउन करना है इनको सट डाउन करने की बात कर दी गई है अब यह सट डाउन हो गया इससे पहले भी जो यह वाला बोर्ड था ना यह unwanted child की तरह treat किया जाता था मतलब कोई staff नहीं है कोई underfunded है मतलब पैसा ही नहीं है इनके पास यह establish किया गया था ट्रेड मार्क एक्ट 1999 के बेसेस पह बांकि इसके लिए फिर पेटेंट एक्ट 2002 सुधार किया गया यह क्या करता था वही copyright है ट्रेड मार्क है GI है इन सब को regulate monitor करता था बट यहाँ पर अभी इसको सट डाउन कर दिया गया है वही है टेक्निकल डिजन के बेसेस पह यह अच्छा काम नहीं कर पाता था यह एक रीजन दिया गया है यह किस पह काम करता था ट्रेड मार्क है पेटेंट कापिराइट जोगरिफिकल इंडिकेशन इन सब पह ठीक अब यह बोर्ड के बारे में इसको तो SUT DOWN कर दिया गया है बट इंडिया में IPR होता क्या है और IPR से RELATED क्या है इंडिया में वह हम जान लेते हैं Now, intellectual property right intellectual property right क्या होता? एक ऐसे right होता जो आपके mind से निकल के आता है creative mind से निकल के आता है पैरिस कन्वेंशन में, इंडस्टियल प्रॉपर्टी 1883 में, फिर बरने कन्वेंशन में, ठीक है किसके लिए लिटरिजी और आर्टिस्टिक वर्कर के लिए, दोनों ही ट्रेटीज जो साइन की गई थी, वर्ल्ड इंडलेक्शल प्रॉपर्टी, और्कनाइजिशन के दौरा एड्मिस्टेटर की जाती है, सबसे पहले कॉपिराइट, कॉपिराइट का इशू क्या हो सकता, बुक्स, किसी ने कोई बुक लिखी है, जैसे चेतन भगत की कोई बुक है, तो दूसरा छाप नहीं सकता, म्यूजिकल कमपोजिशन है, पेंटिंग किसी ने बना दी, इड्मार्क हो गया, ठीक है, अलग-अलग साइन हो गया, ओडी का लोगो अब ऐसा नहीं किया, अर मर्सेडी चूरा लेगी, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि उन पर रइस्टर हो चुका है, जो अग्रिफिकल इंडिकेशन, तो ये सब क्या होता है, आई पियार के अंदर ही आता है, क्या जरूरत है, वही इनोवेशन, इनकरेज करने के लिए, ग्रोथ क्रेटर का सेफ़गार्ट करने के लिए, इसलिए आई पियार का बहुत ज़्यादा जरूरत होती है, भारत सभी का मेंबर है, जनरली, WPI का भी है, ट्रिप्स का भी है, इंटरनेशनल ट्रीटिज और कन्वेंशन रिलेटेट टो आई पियर, भारत सभी का मेंबर यहां पर देखने को मिल जाता है, अगर लड़ना है, तो हमा पास एक अच्छा सॉलिशन है, ग्रीन कॉंट्रेक्ट करने का, हाला कि जैसे हमने कहा कि कॉंजुमर और कॉर्परेशन, जैसे कोई बिल्डर होते है कोई कमपनी होती है, घर बनाती है, हमारे लिए, और हम उस घर का यूज करते हैं, तो दोनों ही बेनिफिट पा रहे हैं, मैनिफिक्चरिंग और सर्विस का, तो इसलिए हमें क्लाइमेट चेंज के लिए भी रिस्पोंसिबिलिटी खुद की लेनी पड़ेगी, हमें ग्रीन हाउस गैसेस, एवरी स्टेज में, अलग अलग डिफरेंट स्टेज में गूड्स और सर्विसेस की, हमें इमिशन कम करना है, जैसे डिजाइन में, मैनिफेक्चरिंग में, ट्रांस्पोर्टेशन में, ऐसा मत करो कि ट्रक वगरा से लाओ, अगर बाइस से भी लाया जाता है तो यह हमारा जो कमपनी बना रही है, और हमारा हर स्टेज में, यह होना चाहिए, ठीक है, हमें ग्रिन कॉंट्रेक्ट को इंप्लिमेंट करना चाहिए, ग्रिन टेंडर लगाना चाहिए, और सबसे बड़ी बात है, ग्रिन कौलिफिकेशन भी होनी चाहिए, मतलब जो कमपन बाइसाइकल साइट उस जगह पर बाइसाइकल से करेंगे स्टेबलेसिंग एंड मेंटेनिंगे सस्टेनेबल वेस्ट मेनेजमेंट सिस्टम ठीक है तो अब यह green obligation को maintain कैसे करेंगे सबसे पहले audit होना चाहिए performance का ठीक है दूसरा अगर किसे ने contractual breach किया तो पेनाल्टी भी prescribe होनी चाहिए कि पेनाल्टी उसको क्या भरने पड़ेगी हर जाना ठीक है तो यह green contract का सबसे बड़ा फाइदा है अगर कभी भी पूछा जाए climate change related तो green contract पर आप अपना नाम लिखें राइट मेगलाय में एक century है नौंग खेलम wildlife century ठीक है यह चीज़ याद रखना यह एकचार किलोमीटर मयान मार से दूरी पर है और यहां पर यह बैट मिलता है इंडिया फस्ट बैंबू ड्वेलिंग बैट और इसमें खास बात क्या है इसके features की खास बात है ठीक है दे मोस्ट फॉर एनी स्टेट इंडिया च्छासाट आ चुके हैं डिस्क फुटेड बैट चमगादर बालर लेबल के बारे में बात करें यूएस और चाइना मिटिंग होई थी बिड़न बात करने गए थे तो यूएस और चाइना ने बोला कि हम कॉपरेट करेंगे क्लाइ डेट है ओके रिलक्सेज मास कमेंड डेट ओके तो ये सब चीजें हैं तो आज की पूरे आर्टिकल में हमने पढ़ लिया जो भी इंपोर्टेंट न्यूस थी ठीक है बहुत सारे बच्चे ये भी मुझे मैसेज करते हैं सर पूरा कवर हुआ है या नहीं ठीक है देखिए आप क्या कीजिए अपना जो न्यूश पेपर है वो उठा लीजिए और सब न्यूश मैच करके देखिए ठीक है अगर कोई भी आपको लगता तो एडिशन एट कर लीजिए बड़ इसके आपको जरुवत नहीं पढ़ेगी न्यूश पेपर पढ़ने की जरुवत नहीं है पेट्स प्लैंस में तो आपको ये हालेटेड वर्जन भी दिया जाता है तो कोई चिंता की जरुवत नहीं है चलिए आज का एंड कोड रखते हैं आंसर राइटिंग क्योंकि आज से आंसर राइटिंग बहुत ज़दा डेडिकेटेड होने वाली है आंसर राइटिंग धन आपने बाद!